अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? सनराइज़ लाइफस्टाइल विद किंज़ा के साथ आप मैं हाज़िर हूँ। आप देख रहे हैं आ, हम इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका आ, कलर जो है वो पिंक नहीं हो जाता। ये टमाटर हैं, एक से डेढ़ किलो तकरीबन टमाटर हैं ये। अच्छा, हमने हमारा चिकन जो है वो कलर अपना चेंज कर रहा है और ये आप देख रहे हैं कि उसने थोड़ा पानी भी उसका ड्राई हो गया है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे कि टमाटरों को काट कर दो हिस्से करके हम इसमें डाल देंगे और ऊपर ढक्कन दे के इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे, ठीक है। और लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको पकौड़ों की बताऊंगी रेसिपी जो मेरी सिस्टर ने बनाए थे। तो ये आप देखें कि ये आलू मैंने क्रश कर लिए हैं कद्दूकश से, दो से तीन अदद ये आलू थे, इनको मैंने जो है वो कद्दूकश से क्रश कर लिया है। कद्दूकश भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने किससे किए हैं, चाहे बारीक साइड से कर लें चाहे मोटी साइड से कर लें, वो आपकी अपनी चॉइस है। आप इसको क्रश कर लेंगी, उसके बाद फिर हम इसको जो है ना पानी से वॉश करेंगे। अब चूँकि वीडियो मैंने एडिट की है तो थोड़ा सा आगे पीछे हो जाएगा स्टेप, लेकिन आपने मेरे बोलने पर तवज्जो देनी है कि मैं क्या बोल रही हूँ। जब हम आलूओं को क्रश कर लेंगे तो हम इसके अंदर हम इसको पानी से अच्छे तरीके से धो लेंगे ताकि इसकी स्टार्च निकल जाए। दो से तीन पानी धो लें या अच्छे तरीके से मल कर इसको आप धो लें। धोने के बाद आपने क्या करना है कि इनको निचोड़ने के लिए रख देना, थोड़ा पानी निचोड़ जाए तो फिर आपने इसको अपने हाथों से निचोड़ लेना है, ऐसे करके, बहुत ज़्यादा नहीं करके निचोड़ना, बस ठीक है, थोड़ा पानी एक्स्ट्रा निकाल लेना है। और ये हम जब निचोड़ लेंगे तो फिर हम आगे जाके आपको बताते हैं कि आगे हमने इसके अंदर क्या करना है। ये हमने अच्छे से इसको निचोड़ लिया, आप देख रहे हैं निचोड़ के। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे, इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। मेरा बोलना और वीडियो मेरी आगे पीछे हो सकती है, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, वीडियो को लाइक भी करना है और बेल आइकन के बटन को भी लाजमी बताना दबाना है। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही होगी। तो आपने देखा कि दो चम्मच हमने जो है वो कॉर्नफ्लोर लेकर हम इसको स्टेन से स्टेनर से स्टेन कर रहे हैं, करके फिर हम इसको डाल देंगे आलूओं के अंदर और फिर साथ में हम ऐड कर देंगे एक कप मैदा और फिर हम इसमें दो चम्मच डाल देंगे बेसन के, नमक, मिर्च, ज़ीरा और सूखा धनिया और सफ़ेद ज़ीरा मिक्स करके मैंने पीस के रखा है, वो भी हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अपने हाथों से गूंद लेंगे, ठीक है। क्योंकि वीडियो मेरे से थोड़ी सी ऐसी एडिट हो गई है कि मैं अब जल्दी जल्दी आपको बता रही हूँ। ये सब चीज़ें मैं डाल रही हूँ, डाल कर आपने इसको गूंद लेना है। गूंदने के बाद आपने अगर आपने फौरी बनाने हैं pakory तो फिर तो ठीक है, वरना फिर आप इसको फ्रिज में रखेंगे, ठीक है। अब जैसे जैसे ये वीडियो चल रही है आपको पता चल जाएगा कि आपने क्या करना है। अभी मैंने इसमें वीडियो के हिसाब से नमक ऐड किया है और इसके बाद जो है मैं ये ना ज़ीरा और धनिया डाल रही हूँ। फिर इसमें मैं हरा धनिया डालूँगी और पुदीना काट के डालूँगी और हरी मिर्चें अगर आपने डालनी है तो फिर आप डाल लें, मेरे बच्चे नहीं खाते तो इस वजह से मैं नहीं डालती हूँ। और इसको भी मैं काट के डाल दूँगी, फिर हम इसको गूंद लेंगे।
गूंदने के बाद मेरे पास टाइम था, इसलिए मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और चूँकि मैं अफ्तारी के लिए बना रही थी तो इस वजह से फ्रिज में मैंने इसे रख दिया था। तो आप भी मटेरियल अगर आपके पास टाइम होगा तो आप फ्रिज में रख दें, वरना आप एट अ टाइम भी बना सकते हैं। अब हमने इसको जो है ना, मैं इस पर काट रही हूँ। अब आपने देखा मैं बोल रही हूँ, लेकिन आपने देख लेना कि क्या करना है। इसके बाद हम इसको गूंद लेंगे। इसके अंदर हमने पानी ऐड नहीं करना। अगर आपका मटेरियल पतला हो जाता है तो आपने उसके अंदर मैदा ऐड करना है, बेसन ऐड नहीं करना इस तरह से, क्योंकि हमें थोड़ा सा ये सख्त चाहिए। आलूओं में पानी होता है, नमक डालते हैं वो और पानी छोड़ते हैं, इसलिए जब हम इसको रखेंगे तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। कंसल्टेंसी आप इसकी देख लें कि कैसी है, जैसी ये इस तरह का हमें चाहिए होगा, लेकिन ये थोड़ा जब रेस्ट लेगा तो ये ठीक हो जाएगा। अब आप चाहें इसे उसी वक्त फ्राई करें तो चाहे आप इसे वो करें। अब हम आ जाते हैं अपनी shinwari की तरफ। इसके हमने ढक्कन उठाया तो ये हमारे टमाटरों के हम छिलके उतार रहे हैं ताकि सालन में हमें बुरे ना लगें। इस सालन में छिलके आते तो बुरा लगता है। हम उतार लेंगे छिलके और उसके बाद हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक लहसुन। इसके बाद ये जब थोड़ा सा हो जाएगा, अदरक लहसुन ऐड करने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक, दड़ा मिर्च। अब आपको वीडियो में नज़र आ जाएगा, पता चल जाएगा आपको कि कैसे है। आपने वीडियो को जो है, ये मैं अदरक लहसुन इसमें डाल रही हूँ, चूँकि वीडियो मेरी एडिट ऐसे हो गई है, लेकिन बोलने में थोड़ा, लेकिन जो मैं बोल रही हूँ आपने वो करना है। तो हम इसमें लहसुन अदरक डाल के थोड़ी देर इसको रखेंगे ताकि हमारे टमाटर और अच्छे से गल जाएं और थोड़ा हमारा पानी भी कम हो जाए। बाहर चलते हैं, बाहर का क्या नज़ारा है टीवी लॉन्च का। बच्चे बैठे हैं, हादिया अपना पापा के फ़ोन में गेम खेल रही है और पापा इनके आराम कर रहे हैं और मानूर इनके जो है वो पाँव दबा रही है। और आगे हम चलेंगे, ड्रामा देख रहे थे और साथ में जो है ना मिठू भी इतना शोर कर रहा था, तो ये लेकिन मिठू भी अपनी मर्ज़ी से ही बोलता है। <clears throat> ये लोग बस हर वक्त आराम ही करते रहते हैं और मैं इनके लिए मज़े मज़े के खाने बनाती रहती हूँ। और फिर ईसा भी आ गया था और ईसा ने भी आकर अपनी एंट्री दे दी थी और ये भी थोड़ा सा बहुत ज़्यादा शरारती बच्चा है, तो इसलिए अब हम ईसा की भी हमने फिर थोड़ा सा इसको एंट्री दे के हमने कहा चलें फिर हम अब वापस अपने किचन में जाएंगे। किचन में आ गए हैं हम अपने और अब हम किचन में आ गए हैं। किचन में देखें हमारे सालन की शक्ल चेंज हो चुकी है। अब हम इसके अंदर नमक और मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले इसमें हमने पानी नहीं डालना, आप अब नमक डाल दें, ये सूखा धनिया साबुत डाल रहे हैं और फिर हल्दी डालेंगे, फिर इसमें दड़ा मिर्च ऐड करेंगे। पानी बिल्कुल नहीं डालना इसके अंदर, ये आपका टमाटरों का और आपके चिकन का पानी है जो खुद ब खुद खुश्क होगा और ऑयल है आपका, ठीक है। गरम मसाला डाला है, दड़ा मिर्च डाली है और डालकर हम इसको जो है वो ऐसे भूनेंगे, थोड़ा सा करेंगे। अभी हमने इसके अंदर काली मिर्च को ऐड करना है, वो पहले हमने इसलिए नहीं डाली वरना सालन काला हो जाता है जितना ज़्यादा वो पकती है। अब हम इसके अंदर काली मिर्च थोड़ी सी ऐड करेंगे और हरी मिर्चें डालकर इसको हम थोड़ा सा मिक्स करके दम लगा देंगे।
और वीडियो को आपने ज़रूर हमारे लाइक करना है अगर आपको पसंद आ रही है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन के बटन को भी आपने हमारे लाजमी प्रेस करना है ताकि आपको नई वीडियो <clears throat> मिले। अब हमने आपने देख रहे हैं सालन के खुश कलर कितना खूबसूरत है। अब हम इसे दम दे देंगे। अब दूसरी तरफ हम आ जाएंगे अपने पकौड़ों की तरफ, क्योंकि अब बिल्कुल नज़दीक हमारे टाइम लग गया था अफ्तारी का, तो इसलिए कुछ चीज़ें मैं आपको नहीं भी दिखा सकी। ये देखिए, ये इसकी फ़ाइनल लुक थी। इसके बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे तो ये और ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगी। और धनिया डाल के तो हम इसको जो है वो चूल्हे से उतार लेंगे और हम इसको रख लेंगे। फिर हमने जो है ना क्या करना है कि हमने pakory फ्राई किए थे, वो हमने फ्रिज से मटेरियल निकाला और हमने ऑयल गरम किया और उसमें pakory डाले। जब ये ब्राउन कलर के हो जाएंगे, हल्के हल्के लाइट ब्राउन, तो फिर हम इसको निकाल लेंगे और निकाल कर हम इसको प्लेट में डालेंगे। और प्लेट में डाल के जब ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे तो हम आप अपनी हथेली की मदद से कर लें या चाहे आप ग्लास ले लें कोई छोटा सा या अपना चम्मच ले लें, उससे आप इसको प्रेस करेंगे। वो मैं अभी आपको आगे बता देती हूँ, आपको दिखा दूँगी कि कैसे प्रेस करना है। वीडियो मेरी अब ऐसे हो गई है, थोड़ी सी एडिट हो गई है तो थोड़ा आगे पीछे हो रहा है, लेकिन चलें आप लोग समझ जाएंगे कि क्या हो रहा है। हम इसको ऐसे प्रेस कर लेंगे जैसे आपको नज़र आ गया प्रेस करके। फिर हमने क्या करना है कि इन्हीं पकौड़ों को दोबारा से ऑयल में डाल लेना है और डाल के हम इसको दोबारा से फ्राई कर लेंगे ताकि ये थोड़े से और क्रिस्पी और अच्छे हो जाए। तो मैं इसकी आपकी फ़ाइनल लुक भी दिखा दूँगी। वीडियो हमारी ख़त्म होने वाली है तो हम इसको इसके बाद हम इसको जो है ना बंद करेंगे और आप मेरी नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा और फ़ाइनल लुक दिखा के मैं आपको अल्लाह हाफिज़ बोल दूँगी। तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और इंशाअल्लाह मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाती रहूँगी। मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी है, इसकी फ़ाइनल लुक है। और अब हमारी इफ्तारी का टाइम हो गया है, इस वजह से अब हम आपको यहाँ पर अल्लाह हाफिज़ बोलेंगे और हमारी वीडियो को लाज़मी पसंद कीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।